नमस्कार स्वागत है आप सभी का इस वक्त पे कोरोना वाइरस को लेकर एक बयान जो सामने निकल कर आया है वो किम जोंग की तरफ से आया है लेकिन अब किम जोंगुन चीन का साथ दे रहा है चीन का साथ देने के पीछे वजह क्या है और किस मामले में चीन का साथ दे रहा है वो जानना बहुत एहम है क्योंकि कोरोना वाइरस को लेकर जहां पूरी दुनिया में चीन के खिलाफ बाते हो रही है हर देश ये कह रहा है कि जो कोरोना वाइरस फैला वो वोहान लाप से ही निकल कर पूरी दुनिया में फैला है दूसरी तरफ चीन की तरफदारी कर रहा है नॉथ कोरिया यानी प्योंग्यांग की तरफ से यह बयान सामने निकल कर आया इस वक्त पे कि हमारा देश यानी जो 75 भी वर्षगाट थी वहाँ पर उस पर किम जोंग ने आकर अपनी पार्टी अपनी पार्टी के वरकर्स और इसके साथ साथ पूरे देश को संबोधित करते हुए और वो जानते थे कि पूरी दुनिया इसको सुनेगी कि अब किम जोंग क्योंकि लगातार पिछले कुछ समय से मिजाइल टेस्ट भी नहीं कर रहे थे लेकिन अब उन्होंने एक मिजाइल भी रख दिये सामने निकल कर और ICBM जिसे कहते हैं इंटर कॉंटिनेंटल बलिस्तिक मिजाइल वो निश्चित तोर पर अब नौर्ट कोरिया की ऐसी की उसे अमारिकन रेंजिस तक भी वो पूरी तरह से पहुंचा सकते हैं अब जो एक बड़ी बात सामने निकल कर आ रही है वो यह कि क्या इन ICBM को देने के पीछे चीन का हाथ है क्योंकि देखे वो देश जो अपने लोगों को खाना तक नहीं खिला पा रहा है पूरी तरीके से वो देश जहां पर कई तरह की अभी टेक चाइना का हाथ है और इसी वज़े से अब किम जोंगन कह रहे है कि चाइना की इसमें कोई गलती नहीं है और हमारे यह जैसे कोरोना का एक भी केस नहीं है वैसे ही पूरी दुनिया में इस फक्त पर हो सकता है अलग कि अच्छी तरह से हर कोई जानता है कि वहां की जो सरकार कहती है वही करते है या लगता से मटकर रहे हैं उसे ऊक्तार से आप उसे ग्लोबल टाइम से कंपेर कर सकते हैं कि चायना जो भी चायना की सरकार कहने को कहती है क्यांकि सरकार ने उसकी सरकार ने उससे किया होगा तो यह सारी की सारी की यह किम जोंग ने चीन के समर्थन में तो बयान दे दिया है लेकिन इससे एक बार फिर से वो सारी बातें वर्सिस मोड पर आ गई है जिसमें एक तरफ अमारिका खड़ा है दूसरी तरफ नौर्ट कोरिया खड़ा है नौर्ट कोरिया चीन का साथ दे रहा है अमेरिका तरफ अब एक स्टेट्मेंट है जिससे पूरा का पूरा जो जियो पॉलिटिकल सिनेरियो है दुनिया का वो बदलता हुआ दिखेगा देखना दिल्चस्प होगा कि अब इस बयान के बाद अमेरिका की तरफ से क्या रियाक्शन आता है क्या माइक पोंपियो कुछ या इसके अलावा किसी और स्तर पर कोई बात चीत होगी देखना दिल्चस्प होगा क्योंकि इस साल उने वाली मुलाकात को नौट कोरिया के तानर्शा किम जोंग उनने खारिच कर दिया था मुलाकात नहीं करेंगे फिलाल इस वीडियो में बहुत बहुत शुक्रिया अच